बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं Asad और आप देख रहे हैं Asad Electrical। आज की वीडियो में मैं इस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करूंगा जो अक्सर क्वेश्चन पूछा जाता है कि जनरेटर्स के अंदर सिंक्रोनस जनरेटर की हम बात कर रहे हैं, DC सप्लाई ही क्यों यूज़ की जाती है excitation पर्पज़ के लिए, यानी कि क्या हम AC सप्लाई दे सकते हैं एक्साइटर को या मेन रोटर को जिससे मैग्नेटिक फील्ड बने, तो वहाँ पर सिर्फ और सिर्फ हम DC सप्लाई ही क्यों यूज़ करते हैं। तो यहाँ पर इस बात को समझ लें कि ईएमएफ दो तरह से इंड्यूस होती है, एक को हम कहते हैं डायनामिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ और दूसरी कहलाती है स्टेटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ। तो इन दोनों में क्या फ़र्क होता है? जैसा कि हम जानते हैं कि फैराडे लॉ, फैराडे लॉ क्या कहता है कि जब भी कोई कंडक्टर किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर घूमे या हरकत करे, या कंडक्टर रुका हुआ और मैग्नेटिक फील्ड हरकत कर रही हो, तो दोनों सूरतों में उस कंडक्टर में ईएमएफ इंड्यूस होगी। लेकिन यहाँ पर शर्त यह है कि एक चीज़ कांस्टेंट होनी चाहिए, मसलन कंडक्टर कांस्टेंट है, मैग्नेटिक फील्ड में हरकत हो रही है, या मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट है और कंडक्टर में मोशन हो रही है यानी हरकत हो रही है या वो घूम रहा है। अच्छा, दूसरी जो स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ है उसमें क्या है कि जैसा कि हमारे सामने ट्रांसफार्मर होते हैं, ट्रांसफार्मर में स्टैटिकली इंड्यूस्ड होती है ईएमएफ और जनरेटर में डायनेमिकली। तो स्टैटिकली और डायनेमिकली का दोनों का फ़र्क समझ लें कि ट्रांसफार्मर में कोई भी चीज़ मूव नहीं होती, यानी ट्रांसफार्मर एक स्टेशनरी पार्ट है, वो उसमें हर चीज़ रुकी हुई है। आपने देखा है कि प्राइमरी वाइंडिंग, सेकेंडरी वाइंडिंग और इसके अलावा जो भी कोर वगैरह, उसमें कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो घूम रही है या मोशन कर रही है। तो वहाँ पर क्या चीज़ हरकत कर रही है? मैग्नेटिक फील्ड। चूँकि उसको AC सप्लाई दी जाती है तो AC सप्लाई से बनने वाली मैग्नेटिक फील्ड हमेशा जो उसका मैग्नीट्यूड है, उसकी जो डायरेक्शन ऑफ करंट है वो चेंज होती रहती है, जिसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज होती रहती है। तो एक रुकी हुई चीज़ में भी मैग्नेटिक फील्ड चेंज होने की वजह से ईएमएफ इंड्यूस्ड होती है, जिसको हम स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ कह रहे हैं, जो कि ट्रांसफार्मर में होती है। और जनरेटर में क्या होता है कि जनरेटर में हम मैग्नेटिक फील्ड को कांस्टेंट रखते हैं DC सप्लाई से, और वहाँ पर रोटर को यानी कंडक्टर को हरकत देते हैं, तो जब वो घूमता है तो वो कट करता है, कंडक्टर्स में ईएमएफ इंड्यूस्ड होती है। अब अगर हम कंसीडर कर लें कि हम एक्साइटर को या मेन रोटर को AC सप्लाई दे रहे हैं, तो उसके गिर्द मैग्नेटिक फील्ड तो बनेगी, लेकिन वो मैग्नेटिक फील्ड कांस्टेंट नहीं होगी। तो जब वो कांस्टेंट नहीं होगी, उसमें मुस्तकिल चेंजेस हो रही होंगी, तो उसके बाद फिर हम उसको घुमाएंगे। चूँकि हम मैग्नेटिक फील्ड जो बनाते हैं रोटर पे, फिर उसको घुमाते हैं ताकि वो हमारे स्टेटर वाइंडिंग को कट करे और उसमें AC सप्लाई प्रोड्यूस हो, चूँकि इन द एंड हमें AC सप्लाई चाहिए।
अगर AC सप्लाई ही हमने मेन रोटर को दे दी और फिर हमने उसको घुमाया तो क्या होगा, एक तो फ्लक्स चेंज उसमें ऑलरेडी हो रहा है AC सप्लाई की वजह से, फिर हम उसको घुमा रहे हैं, तो यहाँ पर दोनों सूरतों में जब फ्लक्स की चेंजिंग होगी तो हमारी जो मेन वाइंडिंग होगी स्टेटर की उसमें ईएमएफ इंड्यूस नहीं होगी एज़ पर कैलकुलेशन। तो उसकी डिटेल में मैं फिर कभी बात करूँगा कि इसका फार्मूला वगैरह क्या होता है। तो हमें वहाँ पर कांस्टेंट मैग्नेटिक फील्ड चाहिए होती है जिसको हम घुमाएं तो वो हमारे स्टेटर को कट करे और फिर उस स्टेटर में AC सप्लाई प्रोड्यूस हो जिसको हम आउटपुट पर ले लें। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ तो आप ये समझ लें कि जनरेटर और मोटर यानी जो दोनों रोटेटिंग मशीन्स हैं, इनमें स्पेशली सिंक्रोनस मोटर और सिंक्रोनस जनरेटर की जब हम बात करते हैं तो इसमें हमें डायनेमिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ चाहिए होती है, तो इसीलिए यहाँ पर DC सप्लाई का इस्तेमाल किया जाता है एक्साइटेशन पर्पज़ के लिए। और ट्रांसफार्मर जो कि एक रुका हुआ पार्ट है, स्टेशनरी पार्ट है, स्टेशनरी मशीन है, तो वहाँ पर हम स्टैटिकली इंड्यूस्ड ईएमएफ के तरीके को इस्तेमाल करते हैं। तो उम्मीद है आज की वीडियो में आपका ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा। कोई भी आपका क्वेश्चन या कन्फ्यूजन है आप कमेंट में पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ आएंगे। जब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।